ये देखिए, ये आलू थोड़ा थोड़ा भुन गया है, इसने तला छोड़ना चालू कर दिया है, लेकिन अभी ये पूरी तरह से नहीं भुना है। अभी इसको हम थोड़ा सा और भुनेंगे। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज मैं आपके साथ बनाऊंगी aalu ka halwa. यह व्रत में खाने की बहुत ही अच्छी स्वीट डिश है। अगर वैसे भी कभी आपका मीठा खाने का मन हो तो आप इसे फटाफट बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे पेज को फॉलो करें। तो अब चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं aalu ka halwa बनाना। aalu ka halwa बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं तीन उबले हुए आलू, इनका मैंने छिलका उतार लिया है। सबसे पहले इन्हें हम कद्दूकस करेंगे। इन्हें बहुत ही अच्छे से हमें कद्दूकस करना है, इसमें गुठलियां नहीं होनी चाहिए। ये देखिए, आलू को मैंने बहुत ही अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ और इसको बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने पैन को गैस पे रख दिया है। अब सबसे पहले इसमें मैं डालूंगी घी। ये मैंने वन फोर्थ कप घी लिया है। घी को हम मेल्ट होने देते हैं। घी मेल्ट हो गया है। अब मैं इसमें डालूंगी आलू। जिन आलू को हमने कद्दूकस किया था उसको हम इसमें डालेंगे और अब हम इसको घी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। घी और आलू अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम लो फ्लेम करके इसको लगातार चलाते हुए सेकेंगे। जिस तरह से हम नॉर्मल halva सेकते हैं उसी तरह से इसको हमें सेकना है, जब तक ये पूरा घी ना छोड़ दे। ये देखिए, ये आलू थोड़ा थोड़ा भुन गया है, इसने तला छोड़ना चालू कर दिया है, लेकिन अभी ये पूरी तरह से नहीं भुना है। अभी इसको हम थोड़ा सा और भुनेंगे। ये देखिए, आलू बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं और इसने घी भी छोड़ दिया है। ये देखिए, इसमें घी आराम से बाहर निकल रहा है, मतलब ये आलू अच्छे से भुन गए हैं। अब मैं इसमें मिलाऊंगी वन फोर्थ कप शक्कर। साथ ही में मैं इसमें डालूंगी एक पिंच फूड कलर। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब शक्कर को आलू के साथ बहुत अच्छे से मिलाएंगे और लो फ्लेम पे ही हम शक्कर को घुलने देंगे। इसको हमें इसी तरह से लगातार चलाते रहना है। ये देखिए, इसमें शक्कर पूरी तरह से घुल गई है। अब मैं इसमें डालूंगी इलायची का पाउडर। ये मैंने चार पांच इलायची ली है और इसको पीस लिया है। साथ ही इसमें मैं मिलाऊंगी कुछ ड्राई फ्रूट। ये मैंने काजू, बादाम और किशमिश लिया है। काजू और बादाम को दो टुकड़ों में कट कर लिया है। ये भी हम इसी में मिला देंगे। इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, ये halva बनकर तैयार हो गया है। ये बहुत ही अच्छा बना है और इसमें घी पूरी तरह से छूट गया है।
अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको बॉल में निकाल लेंगे। ये halva बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए इसमें कितना सुंदर कलर आया है और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी बना है। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.